हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल PLUS Study IQ पर। साथियों, एक बार फिर से यहाँ पे लैब टेक्नीशियन के लिए वैकेंसी जारी कर दी गई। लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी के साथ ही पैरामेडिकल के अलग-अलग पदों पर इसमें वैकेंसी जारी की गई है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें लैब असिस्टेंट के लिए भी वैकेंसी है, रेडियोग्राफर के लिए, डेंटल ऑफिसर के लिए, मेडिकल ऑफिसर के लिए भी इसमें वैकेंसी है। साथ ही अगर हम बात करें दोस्तों, ऑफिसर इंचार्ज के लिए भी इसमें वैकेंसी जारी की गई है, फिजियोथेरेपिस्ट के लिए वैकेंसी है, फार्मासिस्ट के लिए इसमें वैकेंसी जारी की गई है। साथ ही दोस्तों क्लर्क, फीमेल अटेंडेंट के लिए और दोस्तों यहाँ पे सफाई वाला के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी जारी की गई है। ये वैकेंसी दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू जारी की गई है। साथ ही अगर हम बात करें ऑल इंडिया से दोस्तों आप इसमें कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो देख लेते हैं ये वैकेंसी किसके द्वारा जारी की गई है। तो ये वैकेंसी दोस्तों जो government of India ministry of defence है उसके द्वारा जो ex serviceman contributory health scheme के द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मेडिकल ऑफिसर के लिए यहाँ पे एमबीबीएस एंड जो पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है। तो देख सकते हैं इनकी सैलरी की बात करें तो सैलरी पचहत्तर हज़ार पर मंथ इनकी रहेगी और इनका जो इंटरव्यू आधार पर ये वैकेंसी जारी की गई है तो 10 बजे दोस्तों 22 मार्च दो हज़ार तेईस तेईस को यहाँ पे ये इंटरव्यू होने वाला है, जिसमें एक ही वैकेंसी है दोस्तों। और देख लेते हैं दोस्तों डेंटल ऑफिसर के लिए भी वैकेंसी है, जिसमें बीडीएस और पाँच साल का अगर एक्सपीरियंस है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सलीम और, और कृष्णागिरी के लिए यहाँ पे देख सकते हैं दो पोस्टें हैं अलग-अलग और सेवेंटी फाइव यानी थाउजेंड यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों रेडियोग्राफर के लिए। रेडियोग्राफर के लिए डिप्लोमा यहाँ पे मांगा गया है या फिर क्लास फर्स्ट रेडियोग्राफर कोर्स यहाँ पे आर्म फोर्स का होना चाहिए। साथ ही पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें दोस्तों अट्ठाईस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये इसकी सैलरी रहेगी। और इंटरव्यू भी दोस्तों यहाँ पे दस बजे यहाँ पे बाईस मार्च 2023 को होने वाला है। लैब टेक्नीशियन के लैब असिस्टेंट की अगर हम बात करें तो इसमें dmlt या फिर क्लास फर्स्ट लेबोरेटरी टेक्नीशियन का कोर्स इसमें आर्म फोर्स का मांगा गया है। साथ ही पाँच साल का अगर वर्क एक्सपीरियंस रखते हैं तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक ही पोस्ट है दोस्तों जिसमें अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये इनकी सैलरी रहने वाली है। नेक्स्ट है दोस्तों लैब टेक्नीशियन के लिए, इसमें दोस्तों बीएससी एमएलटी या और मैट्रिकुलेशन और हाई सेकेंडरी यहाँ पे पास मांगा गया है, या फिर सीनियर सेकेंडरी यानी टेन प्लस टू के साथ यहाँ पे साइंस फ्रॉम रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होना चाहिए और बोर्ड एंड जो dmlt कोर्स यहाँ पे मांगा गया है। एक ही पोस्ट है दोस्तों जिसमें अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये इनकी सैलरी रहने वाली है। ऑफिसर इंचार्ज के लिए दोस्तों यहाँ पे ग्रेजुएट और पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। Health care institute of managerial जो position hundred percent reserve defence retired जो ऑफिसर है उनके लिए ये रखी गई है, जिसमें दोस्तों एक एक पोस्टें हैं और जिसमें पचहत्तर हज़ार यहाँ पे पर मंथ इनकी सैलरी रहने वाली है। फिजियोथेरेपिस्ट के लिए भी वैकेंसी है जिसमें डिप्लोमा मांगा गया है फिजियोथेरेपिस्ट का, या फिर क्लास वन का फिजियोथेरेपिस्ट कोर्स यहाँ पे आर्म फोर्स का मांगा गया है। साथ ही पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस रखते हैं तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक ही पोस्ट है जिसमें दोस्तों अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये इनकी सैलरी रहेगी और जो इनका इंटरव्यू होगा दोस्तों तेईस मार्च को दस बजे होने वाला है। फार्मासिस्ट के लिए B pharmacy from recognise institute से होना चाहिए, या फिर दोस्तों ten plus two with science subject से फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के साथ फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड से मांगा गया है। अप्रूव्ड जो डिप्लोमा है in pharmacy from institute recognise by pharmacy council में इंडियन या registered and pharmacy under the pharmacy act जो 1948 के तहत यहाँ पे मांगा गया है और मिनिमम थ्री इयर्स का वर्क एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है। साथ ही दो पोस्ट हैं, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये इसकी सैलरी है। इंटरव्यू तेईस मार्च 2023 को होने वाला है। क्लर्क के दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं ग्रेजुएट मांगा गया है या क्लास फर्स्ट यहाँ पे क्लेरिकल जो ट्रेड है रहता है आर्म फोर्स का, उसमें पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। और दो दो एक एक पोस्ट हैं अलग अलग, और जिसमें सोलह हज़ार आठ सौ से इनकी सैलरी स्टार्ट होने वाली है। फीमेल अटेंडेंट के लिए है जो लाइट्रेट और जो फाइव इयर्स का वर्क एक्सपीरियंस रखते हैं उनके लिए civil arm army health institute के द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें अगर हम बात करें तो एक एक पोस्ट ही है और जिसमें सोलह हज़ार आठ सौ इनकी सैलरी रहने वाली है। सफाई वाले के लिए भी है जिसमें एक एक पोस्ट है दोस्तों और सोलह हज़ार आठ सौ इनकी भी सैलरी रहेगी। तो ये एक्स सर्विसमैन के लिए दोस्तों ये वैकेंसी जारी की गई है। जो एक्स सर्विसमैन है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, जो भी अनर जो डिटेल चाहिए तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई सी एच जो गवर्नमेंट डॉट इन की इसकी साइट पर जाके आप इसका जो फॉर्म है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस फॉर्मेट को यहाँ पे भर के दोस्तों आपको क्या करना है, एप्लीकेशन यहाँ पे पूरा फॉर्मेट आपको अलाउ सेल्फ अटेस्टेड करना है, कॉपी जो भी डॉक्यूमेंट रहेंगे उनके साथ अटैच करना है और 22 मार्च 2023 से पहले पहले आपको दोस्तों इसको भेज देना है।
यहाँ पे इंटरव्यू और जो टाइम रहेगा वो यहाँ पे देख सकते हैं। इंटरव्यू और टाइम वेन्यू यहाँ पे दिया गया है। तो E C S cell station headquarter में जो कोयम्बटूर में है दोस्तों, इसमें दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। 22 और 23 मार्च को ये इंटरव्यू होगा। हेल्ड बिटवीन यहाँ पे 10 बजे से पहले पहले 10 से लेके 3 बजे तक ये दोस्तों ये इंटरव्यू रखा जाएगा। ओरिजिनल सर्टिफिकेट मार्कशीट आपको सभी लेके इस पर जाना होगा और only candidate meeting qualitative requirement में भी अप्लाई। तो यहाँ पे कोई भी टी ए डी ए भी दोस्तों यहाँ पे नहीं दिया जाएगा, जिसपे आने जाने का खर्चा आपको ही यहाँ पे उठाना होगा। तो ये वैकेंसी दोस्तों एक्स सर्विसमैन के तहत ये जारी की गई है, जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वो परमानेंट आधार पर ये वैकेंसी है दोस्तों। और इसका अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो आप पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, तो वहाँ से ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.